Hello friend, welcome to my channel Exam Store. Exam store channel में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। फ्रेंड, CBSE बोर्ड एग्जाम को लेकर लगातार फेक वीडियो वायरल हो रहा है, जिसमें लगातार बताया जा रहा है कि आपका एग्जाम मार्च में कंडक्ट होगा। तो फ्रेंड, उसी को क्लियर करने के लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, जिसमें आपको बताऊंगा सीबीएसई बोर्ड के लिए बिल्कुल स्पेशल वीडियो है। तो सीबीएसई बोर्ड वाले जरूर इस वीडियो को देखें कि आपका एग्जाम कब होने वाला है, मैं बताऊँगा। तो CBSE board exam 2021 March में परीक्षाओं की अनिवार्यता नहीं है। तो यहाँ आप देख सकते हैं Education minister ramesh Pokhriyal निशंक जी ने साफ साफ शब्दों में कहा है कि अभी मार्च में एग्जाम नहीं होगा। शिक्षा मंत्री ने छात्रों को दी राहत। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले जाकर चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि Examstore लगातार आपके लिए latest update लाते रहते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेट्स चेक इट. तो फ्रेंड, यहाँ से देख सकते हैं CBSE board 2021 exam date. Nishank ने बीते सप्ताह सोशल मीडिया पर छात्रों से इस वर्ष की बोर्ड परीक्षा के संबंध में सुझाव मांगे थे। इसके बाद बड़ी संख्या में छात्रों और अभिभावकों ने शिक्षा मंत्री से परीक्षाएं रद्द करने अथवा पोस्टपोन करने की भी मांग की थी। परीक्षा इस वर्ष घटे हुए सिलेबस पर आयोजित की जानी है। किसी भी प्रवेश परीक्षा की डेट प्रैक्टिकल एग्जाम की डेट के साथ क्लैश नहीं होगी। इस वर्ष सीबीएसई बोर्ड 10वीं और 12वीं की परीक्षाओं में शामिल होने जा रहे छात्रों को अपनी पढ़ाई के हुए नुकसान के चलते बोर्ड परीक्षाओं की तैयारी के लिए पर्याप्त समय दिया जाएगा। गुरुवार 10 दिसंबर को छात्रों और अभिभावकों का एक लाइव सेशन से संबोधित करते हुए शिक्षा मंत्री Education minister ramesh Pokhriyal निशंक ने यह घोषणा की कि उन्होंने कहा कि परीक्षाएं मार्च में ही हो, ऐसा जरूरी नहीं है। परिस्थितियों के अनुसार परीक्षा की डेट्स पर फैसला लिया जाएगा। शिक्षा मंत्रालय अप्रैल या उसके बाद भी बोर्ड परीक्षाएं आयोजित करा सकता है। तो फ्रेंड, यहाँ देख सकते हैं अप्रैल या उसके बाद भी, अप्रैल भी अभी कंफर्म नहीं है। निशंक ने बीते सप्ताह सोशल मीडिया पर छात्रों से इस वर्ष की बोर्ड परीक्षा के संबंध में सुझाव मांगे थे। इसके बाद बड़ी संख्या में छात्रों और अभिभावकों ने शिक्षा मंत्री से परीक्षाएं रद्द करने अथवा स्थगित करने की मांग की थी। छात्रों का कहना था कि इस वर्ष कोरोना संक्रमण के चलते स्कूल बंद होने से उनका फिजिकल क्लासेज का काफ़ी नुकसान हुआ है और परीक्षा की तैयारी के लिए पर्याप्त समय नहीं मिल पाया है। छात्रों की इस दुविधा का समाधान करते हुए शिक्षा मंत्री ने छात्रों को आश्वासन दिया है कि परीक्षा की तैयारी के समय पर्याप्त दिया जाए। उन्होंने यह भी कहा कि एग्जाम डेट की घोषणा के समय इस बात का पूरा ध्यान रखा जाएगा कि एनटीए की किसी भी प्रवेश परीक्षा की डेट प्रैक्टिकल एग्जाम की डेट के साथ क्लैश न हो। परीक्षा इस वर्ष घटे हुए सिलेबस पर आयोजित की जानी है। छात्रों को हुए पढ़ाई के नुकसान के चलते बोर्ड ने इस वर्ष का सिलेबस पहले ही कम कर दिया था। शिक्षा मित्र ने एनटीए से भी इस वर्ष जेईई मेन नीट 2021 परीक्षाओं के लिए सिलेबस कम करने के लिए कहा है।
सीबीएसई ने हाल ही में प्राइवेट स्टूडेंट के लिए एप्लीकेशन का लिंक दोबारा एक्टिवेट किया है। जो छात्र अपना एप्लीकेशन दर्ज कर चुके हैं उनके लिए फॉर्म में करेक्शन का लिंक आज 10 दिसंबर से खुल गया है और 14 दिसंबर तक उपलब्ध रहेगा। फॉर्म करेक्शन करने के लिए छात्र आधिकारिक वेबसाइट C B S E dot N I C dot in पर विजिट कर सकते हैं। तो फ्रेंड, ये रहा ओवरऑल न्यूज़ जो मैंने आपके साथ शेयर किया। मैंने इस वीडियो में आपको बताया कि आपका Exam March में नहीं होगा, लगभग अप्रैल में। अभी देखिए, अगर शायद सब कुछ ठीक रहा तो अप्रैल में हो सकता है, लेकिन अप्रैल भी अभी कंफर्म नहीं है, उससे आगे भी टल सकता है। तो आप लोग बिल्कुल अपनी तैयारी को हंड्रेड परसेंट दीजिए। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों, लव यू ऑल।